हालो एवरिवन मैं हूँ संजय अभी हाल ही के दिनों में मेरे वाट्सअप पर एक मैसेज आया मेरे परमित्र ने मैसेज किया कि हमें बहुत ही अर्जेंट करीब दो हजार रुपे कि आप सकता है और यह यूपी आई नंबर है इस पर तदकाल हमें पैसा प्रवाइड करा दे मैंने देखा मैंने सोचा कि इनको क्या आव सकता पड़ गई यह तो कभी हमसे पैसे मांगते नहीं है इनको आज कहां से आव सकता पड़ गई तो मैं करने ही जा रहा था मन में ख्याल आया कि एक बार इनसे बात कर लेते हैं मैंने उनको फोन लगाया लेकर उनकर लगातार फोन बीजी जा रहा था कुछ दिर बाद फिर मने एक बार ट्राइ किया तो देखा उनका फोन स्विच आप था लेकिन वाटसप पे आनलाइन थे हमें कुछ संका हुई है मैंने वाटसप किया कि बैसा आप इसमें आप कहां पे हैं कर पे अपना लोकेशन दें तो फिर भी उस वाटसप पे में यही मैसे जा रहा था प्लीज जल्दी कर दें बहुत ही आर्जेंट है पैसे किया हो सकता है पर मैंने किया नहीं हमको संका हो गई फिर नेस्टेडे हमें पता चला कि उनका फोन उनका वाटसप हैक हो गया था किसी ने हैक कर लिया था और वो अपना फोन से सिम भी निकाल दिये थे, उनको जानकारी हुई तो. फिर भी कई मित्रगारे से उन्होंने पैसे ले लिए जिसने हैग किया क्यूंकि कई मित्रगार्ड मेरी तरह से फौन मिला कर नहीं देखिए कि कि फोन में लाकर यह पार जांग परताल कर ली जा है और उसके यूपी आई एड्रस जो मैसेज किया था उस पर उनों पैसे भी दिया है किस तरह से पैसे उनके फस गए कहने का मेरा ताथ पर है कि इस विशे पर भी आवेर हो जागरूख हो कि कभी भी कोई कितना भी परमित्र आपका हो कि कोई भी रिष्टेदार हो अगर वो वाट्सप पर मैसेज करें कि हमें इतने पैसे दे दीजिए दो हजार तीन हजार जो भी उसकी आउसकता हो तो आप जरूर एक बार उससे काल पर बात कर लें उसके बाद ही उनके यूपी आई पर पैसे भेजें अनित्था आपके पैसे फज जाएंगे और फराड को मिल जाएंगे तो इस तरह से बहुत ही नए-ए टकनिकी फराड लोग इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस पर भी अवेर हो ध्यान दें और दूसरों को भी समझाएं जागरुकता ही बचाओ है जागरुक बनें दूसरों को भी जागरु के बारे मताया जाए जाक रुकिया जाए मैं तो बच गया आप लोगों को भी पचाया जाए धन्यवाद थेंकि वेरी मुच